Hey everyone, welcome back to your favorite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं कलरफुल मछलियाँ और फ्री एजुकेशन, ठीक है। अरे कलरफुल मछलियाँ पढ़ना है अपने को आज, ठीक है, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। क्या पढ़ना है आज अपने को? Superclass Pisces. बहुत सारे लोग इसको पिशीज भी बोलते हैं, जो मन करे वो बोलो, बस पता रखो कि सुपर क्लास के अंदर आता क्या है। बहुत सारी रंग बिरंगी प्यारी प्यारी क्यूट क्यूट सुंदर सुंदर मछलियाँ, ठीक है। मछलियाँ होती भी बहुत सीधी हैं। आ, क्यों सीधी हैं? क्योंकि बहुत ज़्यादा कुछ आपके जैसा इनके पास इतना बड़ा दिमाग नहीं है। पर आ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इनके पास सेंसिटिविटी नहीं है। They are animal, they are well developed animal, they are well developed vertebrate, ठीक है। इनके पास सब कुछ होता है, बस आप जितना डेवलप नहीं है तो आप जितना, आप तो कोई भी डेवलप नहीं होता, अपन लोग जितना कौन डेवलप है, कोई नहीं है। पर फिर भी they have well developed systems, they have well developed organisation of the body, ठीक है। They are, there are two types of fishes. One are, one, uh, one the, uh, among one group is the cartilaginous fishes and second one group is the bony fishes, ठीक है। इनके बारे में आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अच्छा, ये आपने देखा होगा कि बहुत सारी जो फिशेस होती है, जैसे पीछे आप जो लगी देख रहे हैं, इसका कलर आपको रेड दिखाई दे रहा है। एक्चुअली होता क्या है कि जो फिशेस होती है ना, इनकी जो स्किन होती है, इनमें इरिडोसाइट्स प्रेजेंट होते हैं। Iridocytes are special types of cell जो कि कलर प्रोड्यूस करता है। ये बात हमेशा याद रखिए कि iridocytes are special types of cell जो कि स्पेशल टाइप के कलर प्रोड्यूस करता है। इसलिए आपको मछलियों की स्किन जो है वो अलग अलग कलर, अगर आप सनलाइट में देखेंगे तो चमकती हुई दिखाई देगी, ठीक है। फिशेस जो होती हैं, इनका कॉड लीवर ऑयल बड़ा फेमस है, लोग इनको बहुत चाव से खाते भी हैं। मैं नहीं खाती पर बहुत लोग खाते हैं। तो चलिए सबसे पहले, अच्छा NCERT में मुझे पता है कि इसके दो क्लासेस दी हुई हैं। Number in number one is the chondrichthyes and second one is the osteichthyes, ठीक है। पर कुछ भी पढ़ने से पहले you have to learn the some general characteristics of the fishes, ठीक है। वही कैरेक्टरिस्टिक्स भैया उसमें भी आएंगे, तो टेंशन नहीं लेना है। पर सबसे पहले हम लोग जो है नॉर्मल मछलियों का पाइसेस का कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लेते हैं, ठीक है। वैसे आजकल की जो है तो बहुत सारे लोगों की जो है तो जो राशियां जो होती हैं, सनसाइन जो होती है वो ऐसी रहती है कि उनकी जो है पाइसेस है, बोले हमारी पाइसेस है, ठीक है। दो पर्सन who loves water, उनकी पाइसेस होती है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। चलो सबसे पहले जो है पाइसेस का हैबिटेट हम लोग देख लेते हैं, कहाँ रहती हैं बताइए। कभी किसी मछली को आपने लैंड पे चलते हुए देखा है क्या? जमीन पर आपको मिलने हाय हेलो करने आती है क्या? आए कैसे हो तुम? नहीं आती होगी, क्योंकि हैबिटेट एक्सक्लूसिवली वाटर ही है। हाँ ये है कि वाटर कैसा भी हो सकता है, it may be marine and it may be fresh water, but all the fishes, fishes fishes क्या है? फिशेस कुछ नहीं, फिश फिशेस कुछ नहीं होता, इट इज फिश, हमेशा याद रखिए, ठीक है। तो अगर आप लैंड या वाटर में रह रहे हो, ठीक है, आप नहीं, फिशेस, ठीक, फिश फिश ये सिर्फ पानी में रहती हैं। पानी कुछ भी हो सकता है, फ्रेश वाटर हो सकता है, मराइन वाटर हो सकता है, पर मछलियां जो है पानी में ही पाई जाती हैं। हालांकि ये मुझे बताने की जरूरत नहीं थी, पर कुछ भी पढ़ने से पहले उसका हैबिटेट डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद the branch of biology which deals with the fishes की स्टडी, फिश की स्टडी कॉल्ड एज इक्थियोलॉजी, बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है। हमेशा याद रखिए कि बायोलॉजी में ब्रांचेस के बारे में बहुत ज्यादा पूछा जाता है भैया, ठीक है, मतलब कि कार्डियोलॉजी, ठीक है, एंजियोलॉजी, बहुत सारे लॉजीज के बारे में पूछा जाता है, इसलिए मैं बता दिया कि भैया फिशेस की स्टडी को हम लोग इक्थियोलॉजी कहते हैं, ठीक है। इनके अंदर, इस सुपर क्लास के अंदर ट्रू फिशेस आती हैं, ठीक है। आपने सुना स्टार फिश, ठीक, सुना कि नहीं सुना? दे आर नॉट फिशेस, ठीक है, ये मछलियां नहीं हैं, बस मछलियां वही हैं जिनको आप superclass Pisces के अंदर पढ़ेंगे। अगर आप उनको superclass Pisces के अंदर नहीं पढ़ रहे हो मेरे लल्ला, तो फिर वो मछली है ही नहीं, कुछ भी बोलता रहे कोई, ठीक है, स्टार फिश और फलाना फिश, जान दो रहे, ठीक है। तो इसके अंदर हमेशा ट्रू फिशेज आती हैं। मैं एक एक पॉइंट डिस्कस करते जा रही हूँ, एक्सप्लेन कर रही हूँ, मैं ये उम्मीद कर रही हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब मैंने ये पहले ही आपको बताया हैबिटाट, यहाँ से अपन डिस्कस कर रहे हैं, तो हैबिटाट की बात कर रहे हैं। हैबिटेट जो होता है, हैबिटाट हैबिटेट जो बोलो, इनका एक्वेटिक होता है। Main term is the aquatic, ठीक है। इनका जो हैबिटेट है वो एक्वेटिक है, कहीं भी रह लो, समंदर में रह लो, फ्रेश वाटर में रह लो, कुएं में रह लो, तालाब में रह लो, पोखर में रह लो, नली में रह लो, कहीं भी रह लो, पानी होना मांगता, ठीक है। उसके बाद बॉडी डिवीजन की बात करते हैं, बॉडी किस में डिवाइड है। अच्छा, आपको पता है कि मछलियों में गर्दन नहीं होती, ठीक है। हालांकि मैंने इंसान भी ऐसे देखे हैं जो कि गर्दन वाले नहीं होते, हम लोग उनको कहते हैं अरे अरे तुम्हारी गर्दन नहीं है, ये मजाक था। पर वैसे नॉर्मली इवन एम्फीबियंस में भी नेक नहीं होती, ठीक है। तो इनके पास कोई गर्दन नहीं होती, इनकी बॉडी जो होती है वो डिवाइडेड होती है हेड, ट्रंक और टेल में। अगर आपको दिखाई दे रहा है, एक एक हेडिंग के अंदर हम लोग सब कुछ डिस्कस कर रहे हैं, फिर बोलना मत कि बताया नहीं था। तो इनकी बॉडी जो है, ये जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, अगर आपको लेबलिंग नहीं दिखाई दे रही टेंशन नहीं लो, मैं बता रही हूँ ना। तो ये वाला जो पार्ट है भैया, ये क्या है, हेड है, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो पार्ट है इतना, ये है इसका ट्रंक, ये क्या है इसका ट्रंक, और ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये है इसकी टेल, ठीक है। तो इनकी बॉडी जो है वो तीन भागों में विभाजित रहती है। जैसे आपकी भी बॉडी बताओ कितने भागों में, सर, गर्दन, धड़, पैर, ठीक है, धड़, कमर, पैर, इतना आपका डिवीजन है। वैसे इनकी बॉडी में ये वाला पार्ट हो गया मेरे बच्चों हेड, दूसरा वाला पार्ट क्या हो गया ट्रंक, ठीक है, और तीसरा वाला पार्ट क्या हो गया टेल।
नो गर्दन, बिना गर्दन वाला जानवर, ठीक। उसके बाद फिशेस का मैं बॉडी की बात करती हूं अब, ठीक है। देखिए फिशेस का एक बहुत ही एक्सक्लूसिव कैरेक्टर है भैया। ऐसा है कि आपने क्लास साइक्लोस्टोमेटा इसके पहले ही पस पढ़ा था, बाबा जी की बूटी पिलाई थी ना तुम्हें, उसमें तुमको मैंने बताया कि स्केल्स नहीं होते, ठीक है। बॉडी आपको लिस लिसी दिखाई देगी, बॉडी आपको बहुत मतलब सर्पीली दिखाई देगी। You think that it is a fish but actually they are not true fishes, ठीक है। ट्रू फिशेस तो वही हैं जो superclass Pisces के अंदर आते हैं। नाउ बॉडी में फिशेस का बहुत ज्यादा एक प्रोमिनेंट क्राइटेरिया उनके स्केल्स होते हैं। अगर आप फिशेस खा, फिश खाते हैं और नहीं भी खाते हैं तो भी इतना तो देखा होगा ना भैया कि इनकी बॉडी में छोटे-छोटे स्केल्स आपको दिखाई देते हैं। स्केल्स अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं, हालांकि नीट में इनका क्वेश्चन आता नहीं है, कोई ये सोचे बता दो किस प्रकार का स्केल्स है, नहीं। हाँ, फिर भी मैं आपको स्केल्स बताऊंगी कि स्केल्स जो है वो कौन से फिशेस में किस टाइप का होता है, ठीक है। तो स्केल इनका बहुत ही ज्यादा प्रोमिनेंट क्राइटेरिया है। कई बार आपने देखा होगा कि ऐसे आपको फिशेस की स्किन में दिखाई देता है, कई बार आपने देखा होगा कि, और बता रही हूँ, कई बार आपने फिशेस को ऐसा भी देखा होगा, उनकी स्किन में आपको ऐसा दिखाई देता है। This is called as cycloid scale, this is the placoid scale. तो स्किन जो होती है उनकी बहुत स्मूथ नहीं होती because they have different types of scales. क्या फायदा है स्केल्स होने का? अभी just we are discussing about the fishes. अगर आप इसके जनरल कैरेक्टर सीख गए हो तो यही कैरेक्टर तो भैया कार्टिलेज वाले में भी होंगे और यही कैरेक्टर बोन वाले में भी होंगे, क्या अलग है वो अपन वहां डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। स्केल क्या करते हैं समझिएगा, स्केल क्या करते हैं। देखिए इतना फिश जो होती है समझिएगा, अगर कोई फ्रेश वाटर फिश है तो ऑस्मोसिस प्रोसेस के दौरान सारा नदी का पानी उसके शरीर में आ जाएगा और ब्लोट होकर वो फट जाएगी, फट जानी। अगर वो मेराइन वाटर फिश है तो ऑस्मोसिस प्रोसेस के दौरान के क्या कहती है कि अच्छा पानी फिश के अंदर है, खराब वाला बाहर है, सारा पानी बाहर चला जाएगा, बॉडी डिहाइड्रेट हो जाएगी। तो स्केल का काम क्या है भैया? स्केल जो है वो बॉडी को ओवर हाइड्रेट करने से बचाती है और डिहाइड्रेट होने से बचाती है, ठीक। स्केल्स प्रोटेक्शन का काम करती है, कोई भी अनवांटेड चीज अंदर बाहर ना हो, स्केल इस चीज का काम करती है, ठीक है। तो ये पॉइंट जो मैंने सबसे पहले बताया, it is the most important कि जो फिश होती है वो ओवर हाइड्रेट और डिहाइड्रेट होने से बॉडी को बचाती है, स्केल्स, स्केल्स, ठीक है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं, बॉडी की बात कर ही रहे हैं तो यहां पर अभी हम लोगों ने बात कर ली स्केल्स की, स्केल्स के टाइप वहां पर अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है। नाउ अब मैं आपसे बात करूंगी थोड़ा सा फिन्स के बारे में, ठीक है। अब मछली है, ठीक है, आपने दो सुपर क्लास बनाई, एक जिसके पास क्या होता है फिन और एक जिसके पास लिम्ब। फिन क्या हर फिश में या किसी भी फिश में एक ही प्रकार के होते हैं? नो नो नो, फिन जिससे वो तैरते हैं वो भी अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं। दे मे बी पेयर्ड और दे मे बी अनपेयर्ड, ठीक है। देखते हैं, आ जाइए, देखते देखिए देखिए देखिए। सबसे पहले हम लोग देखते हैं तो paired fins are present for swimming, ठीक है। पेयर्ड फिन्स और अनपेयर्ड फिन्स दोनों होते हैं। अगर आप देख रहे हैं पीछे वाला, किस कलर से मैं आप लोगों को बना दूं, let me select yellow colour, ठीक है। अगर आप ये वाला एरिया देख रहे हैं, look at this yellow highlighted area, ठीक है, this is the caudal fin बच्चों, ठीक है। ध्यान से देखना, नहीं तो बोलना नहीं कि हमें बताया नहीं था, ठीक है। ये क्या है, कॉडल फिन है। अगर लेबलिंग की जरूरत नहीं है, लेबलिंग मैंने यहाँ पे लिख दिया है। पीछे वाली जो कॉडल फिन होती है और डॉर्सल फिन, ध्यान से देखो, और ये वाली फिन देखो, ये वाली फिन देखो और ये वाली फिन्स, ठीक है। मतलब कॉडल देखो, अभी तो ये छोड़ो, कॉडल फिन जो होती है इनका कोई पेयरिंग नहीं होता, ये अनपेयर्ड फिन होते हैं और ये तैरने में मदद नहीं करते। जितने भी पेयर्ड फिन्स होते हैं, जैसे ये डॉर्सल फिन, ये वाला देखो, ये वाला पेयर है, ये वाला पेयर है, तो जो भी पेयर्ड फिन होते हैं, देखो ये दोनों जो है एनल फिन्स जो हैं ये पेयर्ड फिन्स हैं, ठीक है। डॉर्सल जो आपके पूंछ वाले फिन्स होते हैं, कॉडल फिन जिनको आप कहते हैं, ये पेयर्ड नहीं होते। तो पेयर्ड और अनपेयर्ड दोनों प्रकार के फिन्स होते हैं। अनपेयर्ड फिन इनको बैलेंस करने में मदद करते हैं और पेयर्ड फिन इनको तैरने में मदद करते हैं, ठीक है। अच्छा, बॉडी की फेस की बात करते हैं तो दे हैव डाईराइनस कंडीशन, ठीक है। They have dirhinus condition. Suppose that this is the mouth of fish, ठीक है। तो इनके डाईराइनस कंडीशन होती है। डाईराइनस का मतलब they have two external nostril. हालांकि नॉस्ट्रिल का कोई बहुत ज्यादा यूज है नहीं, क्योंकि जो भी ये रेस्पिरेशन वगैरह करना है ये सब माउथ के माध्यम से करते हैं, but they have dirhinus condition, ठीक है। डाईराइनस मतलब इनके पास दो नेयर्स होते हैं, ठीक है। सो ये कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स आपको समझ में आए, एक बार मैं क्लियर कर दूं, ठीक। ये देखिए, सो यहां पर आपको दिख रहा है nare, they have eyes, they have pectoral paired fins, ठीक है। ओपरकुलम इस फिश में आपको गिल्स के ऊपर ढक्कन दिखाई देगा, दे हैव पेल्विक फिन्स, ठीक है, वो भी वो होते हैं, पेयर्ड होते हैं। लेटरल लाइन सिस्टम है, ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है ये इनका बैलेंसिंग सिस्टम है, ठीक है। एनल फिन्स है, डॉर्सल फिन्स है, कॉडल फिन्स है। So there are so many types of fins present in the balance, present into the fishes for the balancing as well as the swimming, ठीक है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई, इसमें किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं है। आगे चले, कोई कंफ्यूजन? डन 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 डन, चलो आ जाओ देखेंगे। <clears throat> हालांकि ईयर के बारे में हम लोगों ने नहीं पढ़ा, ठीक, और पहला चैप्टर ही यही है, तो आप तो मेरे मूड पे चढ़ गए। अभी भी बहुत सारे लोगों का कमेंट ये है, प्लांट पढ़ा दो, प्लांट पढ़ा दो, प्लांट पढ़ा दो, पढ़ा दूंगी, टेंशन नहीं लेना, बिल्कुल स्लोली स्लोली चलेंगे अपन लोग, स्लोली स्लोली, दन दना दन। पहले जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फिशेस समझ लो, ठीक है। इंटरनल ईयर इनके में प्रेजेंट होता है। अच्छा, दूसरी इंटरनल ईयर के साथ साथ आपने ये समझना है कि इनके कान में कोई हड्डी नहीं होती। जैसे you have three types of bones, malleus, incus, stapes, they don't have, ठीक है।
इनके पास कोई हड्डी कान में नहीं है और इवन इंटरनल ईयर जो होता है इनके पास थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं। कितनी कैनाल्स होती हैं? थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं, ठीक है। तो थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल जो उनका ट्रैवलिंग टाइम साउंड का बढ़ा देते हैं, ठीक है। सेमी सर्कुलर कैनाल अभी इतना डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, पर आपको ये पता होना चाहिए they don't have external ear, they don't have middle ear, even they don't have tympanum. Tympanum मतलब कान का पर्दा। तो मछली को बोलोगे हे इधर से जा, तो मे बी वो सुने भी नहीं, but they have semi circular canal जो वाइब्रेशंस को डिटेक्ट कर लेते हैं। समझ गए? डन, कोई दिक्कत इसमें? So they don't have external ear, they don't have pinna विन्ना, they don't have middle ear, but they have internal ear जो कि सेमी सर्कुलर कैनाल्स होती हैं। ईयर पढ़ेंगे अपन लोग, अभी टेंशन टेंशन मुझे दे देना, ठीक। तो ये ट्रैवलिंग टाइम को बढ़ा देता है, ट्रैवलिंग टाइम को बढ़ा देता है, तो उनको सुनाई तो क्या, क्या कहें, वाइब्रेशन से डिटेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो फिन्स की बात हम लोगों ने कर ली कि कॉडल फिन जो होता है और डॉर्सल फिन ये अनपेयर्ड होते हैं, ठीक है। हम लोगों ने इंटरनल ईयर की बात कर ली। अच्छा, आईज जो होती है, ठीक है, आईज, आईज में इनके आईलिड्स नहीं होती। अच्छा, इनके पास ना बच्चों आंखों में एक मेम्ब्रेन होती है which is called as nictitating membrane. मैं हर चीज आपको बता रही हूँ, उसके बाद आप फिशेस को भूलना मत, ठीक है, ये मेरी आपसे गुजारिश है, ठीक। इनके पास ना निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होती है, तो ये पानी में आंख खुल सकते हैं। We have nictitating membrane, but अब आपके शरीर में ये काम नहीं करती, तो ये वेस्टिजियल ऑर्गन है, ठीक। आ जाओ आगे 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 आ जाओ, ठीक है। तो एक्सटर्नल ईयर नहीं है, मिडिल ईयर नहीं है, कान का पर्दा नहीं है, ठीक है। तीन सेमी सर्कुलर कैनाल है इंटरनल ईयर में, बाकी कुछ नहीं, ठीक। रेस्पिरेशन, फिशेस <clears throat> का रेस्पिरेटरी सिस्टम कितना पढ़ा अपन लोगों ने, रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के इतने लेक्चर अटेंड किए अपन लोगों ने। हर ऑर्गेनिज्म का स्पेशल रेस्पिरेटरी ऑर्गन भी मैंने तुम्हें पढ़ाया था, बोलो हाँ कि नहीं? पढ़ाया था भैया, कैसे भूल गए अपन लोग? नहीं भूलना चाहिए ना। तो अपन लोगों ने पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम तो कंप्लीट कर लिया है, तो अपन लोगों ने फिशेस का रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसे भूल गए भैया? गलत बात है ये, ठीक है। तो गिल्स के थ्रू ये रेस्पायर करते हैं। Gills have the blood vessel gill lamellae, तो पानी जब खुलता है तो पानी से ऑक्सीजन आती है, ठीक है। उसके बाद गिल्स के पास जो ब्लड वेसल्स होती हैं, जब मुंह बंद हो जाता है जैसे पानी अंदर आ जाता है, ठीक है। तो जब मुंह खुला होता है तो गिल्स बंद होते हैं, जब गिल्स बंद होते हैं तो मुंह खुला होता है, दोनों ऑपोजिट चीजें, ठीक है। तो जब मुंह खुलता है तो पानी अंदर आता है, पानी के माध्यम से क्या आता है भैया? ऑक्सीजन आता है, ठीक है। उसके बाद गिल्स के पास क्या है? गिल्स के पास है क्या है? ब्लड वेसल्स, गिल लैमेली, ठीक है। अब आपने मुंह बंद करना है, गिल्स खोलना है। जब गिल्स खोलोगे तो पानी बाहर जाएगा। अब पानी जाते जाते क्या लेके देके जाएगा गिल्स को, ब्लड को क्या देके जाएगा भैया? ऑक्सीजन। और क्या लेके जाएगा बदले में? Carbon dioxide. इतनी बात आपको समझ में आई। उसके बाद बॉडी में सर्कुलेट होगा। सीधी बात अपने को गिल्स बतानी थी जो मैंने बता दी और आपने समझ गए, मेरा, मेरा मैसेज आप तक पहुंच गया। इतनी बात समझ में आ गई आपको कि मुंह खुला, पानी अंदर आया, पानी मुंह बंद हो गया। अब गिल्स खुले तो पानी गिल से बाहर निकलने वाला है, पर जैसे ही पानी गिल से बाहर निकलने वाला है, पानी के थ्रू ऑक्सीजन जो आया वो गिल्स को दे देंगे, और गिल्स में जो कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि उसके पास ब्लड वेसल्स है ना गिल्स के आसपास, तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो किसको दे देंगे? पानी को, और पानी बाहर चला जाएगा, ठीक है। नाउ अब मैं, ए, इनके पास एक डिप्नोई ग्रुप है, समझना बात को, ठीक है, ठीक है, डिप्नोई ग्रुप है, इनको तो हम लंग फिशेस कहते भी हैं, ठीक है। इनके पास एयर ब्लैडर होता है। इवन मैं आपको कहूं बच्चों, जो हड्डी वाली फिशेस होती हैं, समझो बात को, there are two types of fishes, one is the marine water and second is the हड्डी वाली फिशेस, ठीक है। मेराइन वाटर chondrichthyes जिनके पास कार्टिलेज होता है, फ्रेश वाटर बोनी फिशेस। अच्छा, ऐसा बिल्कुल मत समझना कि बोनी फिशेस मेराइन वाटर में नहीं पाई जाती, वो पाई जाती हैं, ठीक है। तो आप लोग कभी कभी नदी वदी जाते होंगे तो प्लीज देखना, कभी कभी मछलियां जो होती हैं वो पानी से बाहर आके दम में से कूदती हैं, दम में से अंदर चली जाती हैं। तो इनके पास जो एयर ब्लैडर होता है वो इनको बाहर निकलने में मदद करता है, समझ रहे हो बात को। तो इनके पास जो एयर ब्लैडर है ना बच्चों, वो ऐसे दम से कूदने में मदद करता है। क्या करते हैं ये लोग बताओ मुझे, उस एयर ब्लैडर में ना ये लोग हवा भर लेते हैं। तो जब ये पानी से बाहर निकलेंगे तो एयर ब्लैडर जो है उसमें हवा भरी, अब समझो मछली बाहर निकल रही है, एयर ब्लैडर, ब्लैडर में क्या लग-, भरी हुई है, हवा भरी हुई है, ठीक। अब मछली क्या कर रही है, अंदर जा रही है, तो एयर ब्लैडर की हवा वो यूज कर सकती है ना, इसीलिए तो वो पानी से कूद कूद के बाहर आ रही है। अब तुम मुझे बताओ, कभी किसी शार्क को तुमने बाहर आते हुए देखा है कि कूद रही है शार्क? नहीं, नहीं, ठीक है, they don't have air bladder, ठीक है। शार्क के पास एयर ब्लैडर नहीं होता, इसलिए शार्क को हमेशा तैरते रहना पड़ता है, क्योंकि जिस जगह पर भी वो रुक गई ना, उसके पास एयर ब्लैडर नहीं है, जिस जगह पे भी वो रुक गई, कभी शार्क रुकती नहीं है, ठीक है, ओके, तो वो रुकती कभी नहीं है, और अगर वो रुक गई ना तो वो सी बेड पर आ जाएगी, क्योंकि उनके पास एयर ब्लैडर नहीं है और पानी में फ्लोट होने का प्रॉपर्टी नहीं है उनके पास, समझ गए तुम? तो उनके पास पानी पे फ्लोट होने का प्रॉपर्टी नहीं है, जबकि कोई नॉर्मल मछली रुक सकती है अगर उसके पास एयर ब्लैडर है, क्योंकि पानी में तैरने, जिसको आप बायोन्सी कहते हैं, बियोन्सी बायोन्सी जो कहो, तैरने में मदद करती है, उनके पास नहीं है। इसलिए अगर आप वो रुक गई ना तो वो सी बेड के नीचे चली जाएंगी और मर जाएंगी, ठीक है। चलो थोड़ा सा हार्ट के बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। सबसे पहले हार्ट की चैम्बर्स की अगर मैं बात करूं तो फिशेस का जो हार्ट रहता है इसको हम लोग वीनस हार्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? वीनस हार्ट। अच्छा, ये क्यों कहते हैं, ये मैं ऑलरेडी सर्कुलेटरी सिस्टम में बता चुकी हूँ, ठीक है। सर्कुलेटरी सिस्टम में ये मैं पढ़ा चुकी हूँ। हर बार एक ही एक ही चीजें मत पढ़ा करो, क्योंकि एक बार एक ही एक ही चीजें पढ़ पढ़ के जो है, हाँ तुम्हारा तो अच्छा ही, तुम्हें तो रट ही जाती है, यहाँ पर मुझे बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि मुझे एक्सप्लेन करना पड़ता है, पर ठीक है। तो इनका वीनस हार्ट क्यों कहते हैं भैया? इनका वीनस हार्ट में जो है इनके पास एक ऑरिकल है और एक वेंट्रिकल है। They have two chambered heart, one is a auricle and one is a ventricle. अच्छा, ये दोनों जो है, ये दोनों चीजें जो हैं, ये दोनों के लिए सेम है ना, आ, मतलब कार्टिलेज वाले फिशेस के लिए भी सेम है और बोनी फिशेस के लिए भी सेम है, ठीक है। ये तो आप लोग ये याद रखना, मैं इसीलिए जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स बता दे रही हूँ ताकि मुझे बार बार ये ना बताना पड़े कि भैया ऐसा है कि ये कार्टिलेज के लिए, बोनी के लिए, सर्कुलेटरी सिस्टम दोनों के लिए सेम है, ठीक है। नीला क्यों बनाया मैंने, ये क्या चीज है बताइए मुझे, ये क्या है, अपन लोगों ने क्या बनाया ये ये है इनका पहला chamber which is called as auricle, ठीक है। और ये है भैया इनका दूसरा चैम्बर वेंट्रिकल, ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ, ठीक है। तो इनके पास दो चैम्बर हार्ट होता है, एक होता है ऑरिकल और एक होता है वेंट्रिकल, ठीक है। अब आपने अभी थोड़ी देर पहले, मुश्किल से चार पांच मिनट पहले आपने क्या देखा था कि जब ये मुंह खोलते हैं, जब क्या करते हैं ये मुंह खोलते हैं तो पानी अंदर लेते हैं। जब पानी अंदर लेते हैं तो उससे क्या अंदर लेते हैं ये, अरे बोलो ना, क्या लेते हैं इससे अंदर? ये लेते हैं पानी के माध्यम से ऑक्सीजन अंदर, ठीक है। और उसके बाद वो किसको दे देते हैं, गिल्स की ब्लड वेसल्स को, ठीक है। अब गिल्स की जो ब्लड वेसल, उसके पास ऑक्सीजन आ गया, उसके बाद ये क्या करेगा, गिल्स की जो ब्लड वेसल है वो ब्लड को पूरे बॉडी में भेज देगा। पूरे बॉडी का ब्लड जो है वो बॉडी में जाएगा, गिल्स के थ्रू पूरे बॉडी में गया, बॉडी में सारे टिश्यूज को दे दिया आपने ऑक्सीजन। बदले में टिश्यूज से तुम क्या लोगे, बदले में टिश्यूज से तुम लोगे कार्बन डाइऑक्साइड, लोगे कि नहीं लोगे, कि छोड़ दोगे? अरे लेना ही पड़ेगा। तो गिल्स के माध्यम से जो ब्लड है वो पूरी बॉडी में गया, पहले हार्ट में नहीं गया मेरे लाल, ठीक है। तो हार्ट में नहीं गया, पहले कहां गया, गिल्स के माध्यम से पूरी बॉडी में, ठीक है। उसके बाद आपने ब्लड ने क्या दे दिया बॉडी के टिश्यूज को, ऑक्सीजन। टिश्यू से क्या ले लिया ब्लड ने, कार्बन डाइऑक्साइड। अब ये जो डीऑक्सीजनेटेड या कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड है, अब ये हार्ट में आएगा और फिर हार्ट पंप करके उसे गिल्स की ब्लड वेसल्स को देगा, क्योंकि वो कार्बन डाइऑक्साइड पानी को देके बाहर करना है। इससे क्या देखा आपने, इससे ये देखा कि हार्ट में कभी प्योर ब्लड तो आया नहीं। अच्छा, ये आपको बताया मैं किसके लिए बता रही हूँ, ये उनके लिए बता रही हूँ जो लोग इस लेक्चर को देख रहे हैं और शायद सर्कुलेटरी सिस्टम का नहीं देखा होगा। तो ऐसे हार्ट को हम लोग वीनस हार्ट कहते हैं जिसमें कभी प्योर ब्लड आया ही नहीं, हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया। और जो फिशेस होते हैं उनमें सिंगल सर्कुलेशन होता है, हार्ट में दो बार ब्लड नहीं आता, हार्ट में सिर्फ एक बार ब्लड आता, दैट्स इट, ठीक, ये याद रखना। अब भैया आरबीसीज मछली का ब्लड जो है वो रेड होता है, हीमोग्लोबिन पिगमेंट है, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। अब हीमोग्लोबिन है मतलब भैया आरबीसी होंगी आपके पास, और आरबीसी न्यूक्लिएटेड होती है जबकि हमारे पास नहीं है, ठीक ना। अब हम लोग बात करते हैं, इट इज नॉट एक्सोस्केलेटन बच्चों, इट इज एंडोस्केलेटन, ठीक है, क्योंकि एक्सोस्केलेटन जो है उस पर क्या प्रेजेंट होता है, एक्सोस्केलेटन पे तो स्केल प्रेजेंट होता है, ठीक है। एंडोस्केलेटन जो होता है या तो किससे बना हो सकता है, या तो कार्टिलेज से या तो बोन से, ठीक। अगर कार्टिलेज से बना है तो कॉन्ड्रिक्थाइस, बोन से बना है तो ऑस्टिकथाइस, ठीक है। Osteo osteocyte are the cells of bone, ठीक है, and chondrichthyes is the chondriocytes are the cells of cartilage, ठीक है। तो ये कैरेक्टर आपको समझ में आए, इसमें कोई टेंशन तो नहीं, और अगर है भी तो बताओ मुझे, इसमें हालांकि कोई टेंशन नहीं होना चाहिए। तो देखो गिल्स के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, देखो गिल्स है ना इसके पास, अभी यहाँ पे लेबलिंग शुरू हो जाएगी, देखो हाँ गिल्स है इनके पास, देख लिया ना, डन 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 डन। तो ये अपन ने पहला पेज ऑफ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स हो गया, दूसरा हो गया ना, तीसरा देखिए <clears throat> इनका जो स्कल होता है वो कैसा होता है, वो होता है मोनोकॉन्डाइलर टाइप, ठीक। मोनोकॉन्डाइलर स्कल क्या होता है, ध्यान समझो, आपका स्कल कैसा है, ऐसा। आपका जो स्कल होता है यहाँ पर आपकी बोन होती है, हम लोग सब पढ़ेंगे, टेंशन नहीं लेना, ठीक है। तो आपका जो स्कल होता है यहाँ पर पीछे ना, यहाँ पर एक बोन होती है बच्चों, ऑसिपिटल बोन होती है वो, ठीक है। तो इस पर ऐसे दो प्रोजेक्शंस बाहर निकले रहते हैं, इनको कहते हैं अपन कॉन्डाइल। तो दो निकले हैं तो डाइकॉन्डाइलिक स्कल, एक निकला है तो मोनोकॉन्डाइलिक स्कल, दो निकले हैं तो डाइकॉन्डाइलिक स्कल और एक निकला है तो मोनोकॉन्डाइलिक स्कल। अब इसके नीचे आपकी क्या होती है, रीढ़ की हड्डी स्कल के नीचे होती है कि नहीं होती है? तो अगर आपके डाइकॉन्डाइलिक स्कल है तो कितना निकला होगा प्रोसेस, दो दो दो, और ऐसे जाके ये वर्टिब्रल कॉलम से फंस जाएंगे पहली हड्डी से। अब अगर आपके स्कल में एक ही प्रोजेक्शन निकला है, आपकी ये वाली हड्डी से एक ही ऐसा प्रोजेक्शन बाहर है, तो वर्टिब्रल कॉलम से आप ऐसे ही फंसोगे जाके। फिशेस के पास मोनोकॉन्डाइलिक स्कल है, जबकि ह्यूमन बीइंग के पास डाइकॉन्डाइलिक स्कल है, ठीक है, ये समझ गए, याद रखना, ठीक है। नाउ इनको क्या है ना, अच्छा एक चीज, ये मछली पढ़ रहे हैं तो याद रखना बच्चों, इनकी बॉडी ना स्ट्रीमलाइंड होती है, ठीक है। कभी आप लोगों ने प्लेन्स के डिजाइन को देखा है क्या? प्लेन्स का जो डिजाइन होता है वो बिल्कुल फिशेस जैसा होता है, क्योंकि उनको हवा का रेजिस्टेंस चीरते हुए जाना है, तो चोंच वाला होता है, ठीक है। प्लेन का भी ऐसे ऐसा चिपटा नहीं रहता, क्योंकि हवा में इतना रेजिस्टेंस होता है कि उनको चीरते हुए जाना पड़ता है। वैसे ही वैसे ही इनके साथ ये है कि भैया इनको कहाँ रहना है, इनको भी पानी में रहना है। पानी में इतना रेजिस्टेंस है, इतना रेजिस्टेंस है, बेचारी क्या करेगी? तो इसको भी क्या करना है, पानी को चीरते हुए चलना है, फाड़ते हुए चलना, फाड़ देंगे ऐसे, ठीक है। तो इसलिए इनकी बॉडी जो है स्ट्रीमलाइंड होती है, it is like this boat shape, ठीक है। नाउ अब अगर आपको ये line I don't think so दिखाई दे रही होगी, पर मैं यहाँ से ड्रॉ कर दे रही हूँ। तो इनके पास रिसेप्टर के नाम पर होता है लेटरल लाइन सिस्टम। क्या होता है बच्चों? लेटरल लाइन रिसेप्टर सिस्टम होता है। इनकी बॉडी में पूरे में ऐसे फैला रहता है, इसे कहते हैं लेटरल लाइन रिसेप्टर सिस्टम। तो इनको वो ना बैलेंस करने में मदद करता है। किसमें मदद करता है? बैलेंस करने में मदद करता है कि इधर चलो, नो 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 शिकार आ गया, इधर चलो, नो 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 इधर चलो, उधर चलो। तो ये जो लेटरल लाइन सिस्टम, जैसे तुम्हारी आंखें हैं, ठीक है, अब मुझे पता है कि भैया ऐसा है कि इधर बोर्ड लगा हुआ है, अगर मैं हाथ इधर मारूंगी तो मे बी मुझे चोट लग जाए, तो मेरा सेंस ऑर्गन काम कर रहा है ना कि इधर जाना है और इधर नहीं जाना है। तो लेटरल लाइन सिस्टम इनको सीधा चलने में मदद करता है और इनको बताता है कि भैया इधर चलो और इधर मत चलो, क्योंकि इधर जाओगे तो मर जाओगे, ठीक है। डन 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 डन। इनकी किडनी मीजोनेफ्रिक होती है तो अपनी कैसी होती है? मेटानेफ्रिक। मीजोनेफ्रिक मतलब यहाँ पे middle portion of the body, ठीक है। तो अब एक्सक्रीशन की बात कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है शुरू ही हो गया है, तो हेडिंग भी डाली दूं मैं। अच्छा, डाइजेस्टिव सिस्टम में इनकी कहानी ये है कि इनके पास तो माउथ होता है, इनके पास एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट है, क्लोएका होता है इनके पास। Cloaca is the part of the excretory system, reproductive system and the this हाँ the excretory system and reproductive system, ठीक है। नाउ कार्टिलेजिनस फिशेस की अगर हम लोग बात करें तो ये निकालती हैं यूरिया, ठीक है, ये निकालती हैं क्या भैया? यूरिया, ना तुम्हारा ना मेरा ये है यूरिया, ठीक है। तो कार्टिलेजिनस फिशेस जो होती हैं वो यूरिया निकालती हैं, जबकि फ्रेश वाटर फिशेस अमोनिया निकालती हैं। दोनों में फर्क क्यों है ये मैं एक्सक्रीटरी सिस्टम में पढ़ा चुकी हूँ। कभी कभी तो मुझे ये लगता है बच्चों कि मैंने सब कुछ पढ़ा दिया क्या, ठीक है। तो नंबर कम नहीं लाना है अपने को, कम से कम साढ़े छह सौ से ऊपर नंबर लाना है नीट में अपने को, ठीक है। और मेराइन मेराइन बोनी फिशेस जो होती है वो ट्राईमिथाइलअमाइन ऑक्साइड निकालती है, टीएमए, ठीक है, टीएमओ सॉरी। ना ये यूनिसेक्सुअल होते हैं, मेल और फीमेल आपको डिस्टिंक्ट समझ में आ जाएगी, ये फीमेल मछली है, मेल मछली। फर्टिलाइजेशन इनका एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों हो सकता है, ठीक है, ओके। नाउ जैसे शार्क वगैरह जो होती है इनमें इंटरनल होता है। मेटामॉर्फोसिस डायरेक्ट है इनकी, मेटामॉर्फोसिस मतलब डायरेक्ट मेटामॉर्फोसिस, ठीक, एस आई एस, ओके। तो इनका मेटामॉर्फोसिस डायरेक्ट है, कोई लार्वल स्टेज नहीं है इसमें, ठीक है। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है वो क्या है, दे आर कोल्ड ब्लडेड. क्या होते हैं? Cold blooded. कोल्ड ब्लडेड का मतलब ये है कि पानी ठंडा है तो टेम्परेचर गर्म कर लेते हैं, और पानी गर्म है तो टेम्परेचर ठंडा कर लेते हैं, तो कोई टेंशन ही नहीं है, ठीक है। तो इनका जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं। जो स्मॉल मछलियां होती हैं वो फिश फ्राइज कहलाती हैं, ठीक। अच्छा, मुझे एक और पॉइंट याद आ रहा है कि इनकी वर्टिब्री कैसी होती है। वर्टिब्रल कॉलम होती है, पर इनकी वर्टिब्री जो होती है इट इज लाइक दैट। इस वर्टिब्री को दोनों साइड से ऐसा होता है, ठीक है, दोनों साइड से कैसा होता है, ऐसा होता है, ओके। तो कॉन्वेक्स सरफेस होता है, इसे आप कहते हैं एम्फीसिलस वर्टिब्री, ठीक है, इसे आप क्या कहते हैं, एम्फीसिलस वर्टिब्री, ये याद रखना इंपॉर्टेंट है ये। तो इनकी ऐसी वर्टिब्री होती है। ये हमेशा सीजनल माइग्रेशन शो करते हैं, ठीक है, क्या शो करते हैं, सीजनल माइग्रेशन, ठीक, क्या शो करते हैं, सीजनल माइग्रेशन। पर ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं अच्छे इसको क्लियर कर दूं तो स्क्रीनशॉट लेने में और अच्छा रहेगा। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आगे बताती हूँ। तो स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, और फिर जिनको ये प्रॉब्लम रहती है कि स्क्रीनशॉट नहीं ले पाते तो भैया ले लो। ऐसा है एक्चुअली क्या है बच्चों की बड़ा शरीर होने का यही घाटा होता है कि ज़्यादा घेर लेते हैं जगह तो आप स्क्रीनशॉट नहीं ले पाते। तो कहाँ पर हैं हम लोग, हम लोग यहाँ पर हैं कि ये सीजनल माइग्रेशन शो करते हैं। क्या शो करते हैं भैया मेरे, ये शो करते हैं सीजनल माइग्रेशन। का मतलब ये होता है कि गर्मी है तो ठंडी वाली जगह पे चले जाओ, ठंडी है तो गर्मी वाली जगह पे चले जाओ। ज़्यादा सॉल्ट टॉलरेट नहीं कर पा रहे हो, हालांकि ये सॉल्ट टॉलरेट करने वाली हो सकती हैं, पर अगर आप नहीं टॉलरेट कर पा रहे हो तो कम सॉल्ट वाले एरिया पे चले जाओ, अगर कम सॉल्ट है तो ज़्यादा सॉल्ट वाले एरिया पे आ जाओ, तो ऐसे कोई टेंशन नहीं है, ठीक है इनको। चलो, तो ये अपन ने सीख लिया है कि ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं। अच्छा, कोल्ड ब्लडेड का दूसरा नाम आपको पता है क्या होता है? कोल्ड ब्लडेड का दूसरा नाम होता है कि ये पोइकिलोथर्मिक होते हैं। क्या होते हैं? Poikilothermic. We are homeothermic, they are ecto और पोइकिलोथर्मिक। तो बाहर के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग ये अपना टेम्परेचर बदल सकते हैं। इफ द ठंडा देन दे विल गर्म, इफ देयर इज गर्म देन दे विल ठंडे, ठीक है। नाउ माइग्रेशंस की बात करते हैं, हालांकि शायद मैंने आगे के चैप्टर्स में पहले उधर बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में की होगी, पर लेट इट भी अगर नहीं की है तो कैटाड्रोमस माइग्रेशन, ये क्या होता है कैटाड्रोमस माइग्रेशन? अगर कोई ऑर्गेनिज्म, ध्यान से समझें, अगर कोई ऑर्गेनिज्म फ्रेश वाटर से, ठीक है, कहाँ जाता है, मैराइन वाटर में, ठीक है। कैटाड्रोमस माइग्रेशन क्या होता है कि अगर कोई ऑर्गेनिज्म फ्रेश वाटर से मैराइन वाटर में जाता है, ठीक है, तो ये होता है कैटाड्रोमस माइग्रेशन। ये एंगुइला जो फिश होती है, ठीक है, ये जनरली एक फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म है, फिश है, पर ये मैराइन वाटर में भी जा सकती है। अच्छा, एक्सक्रीशन अगर आप लोग चैप्टर देखोगे तो उसमें आपको ये समझ में आ जाएगा कि कैसे वो सर्वाइव करती है। तो फ्रेश वाटर है तो मराइन वाटर में जाती तो वैक्यूल गायब हो जाता है, वापस से फ्रेश वाटर में आती तो वैक्यूल आ जाता है, वाटर वैक्यूल, ठीक है। सो नाउ नेक्स्ट थिंग, अगर हम बात करें कैटाड्रोमस माइग्रेशन, कैटाड्रोमस माइग्रेशन मतलब ये होता है कि बच्चों कि अगर आप मैराइन हो, ठीक है, और अगर आप फ्रेश वाटर में मूव कर रहे हो, ठीक है, तो आप हो कैटाड्रोमस। ये दोनों टर्म्स याद रखिएगा जो मैंने आपको बताए कि अगर आप, अगर आप क्या हैं, अगर आप हाँ, हाँ, हाँ। अगर आप फ्रेश वाटर से कहाँ मूव कर रहे हैं, अगर आप फ्रेश वाटर से मराइन वाटर की ओर मूव कर रहे हैं, then you are catadromous. Then you are what? Then you are catadromous. ठीक है, let me highlight. ठीक है, मुझे ये करना बड़ा मजा आता है। ठीक है, तो अगर आप फ्रेश वाटर से मराइन वाटर की ओर मूव कर रहे हैं then you are catadromous, और अगर आप मराइन वाटर से फ्रेश वाटर की ओर मूव कर रहे हैं लाइक सालमन, स्टूजियन, हिल्सा फिशेस हैं ये, तो आप एनाड्रोमस कहलाए। ठीक है, ठीक है, ठीक है। नाउ सुपर क्लास जो पाइसेस होती है ये, इनको आप तीन बेसिक क्लासेस में डिवाइड करते हैं। ठीक है, आ, इनकी superclass Pisces है, इनकी तीन जो है क्लासेस है मेनली, जिसमें दो आपको पढ़ना है और एक आपको नहीं पढ़ना है। ठीक है, तो आ, इसमें देखिए पहली जो प्लेकोडर्माई है ये आपको नहीं पढ़ना है, लेट इट बी। आपको पढ़ना है कॉन्ड्रिक्थाइस और आपको पढ़ना ऑस्टिकथाइस। मेरी बात आप समझे, पहला आपको क्या पढ़ना है कॉन्ड्रिक्थाइस और दूसरा आपको पढ़ना ऑस्टिकथाइस। तो टेंशन आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो आपको क्लास हम सबसे पहले शुरू करेंगे कॉन्ड्रिक्थाइस शुरू करें। हालांकि मुझे यहाँ कोने से आना चाहिए, पर मैं चाह रही हूं कि पहले अपन कॉन्ड्रिक्थाइस पढ़ लेते हैं, उसके बाद जो है अगली में कोने से आऊंगी। देखिए कॉन्ड्रिक्थाइस का सबसे मतलब इसका नाम कॉन्ड्रिक्थाइस क्यों पड़ा, सबसे पहले मैं ये बता दूं आपको। देखिए कॉन्ड्रिक्थाइस जो फिशेस होती है, ये फिशेस का जो स्केलेटन है, एंडोस्केलेटन है, वो कार्टिलेज का बना होता है। किसका बना होता है भैया? कार्टिलेज का बना होता है। ये जो फिशेस है इनका जो एंडोस्केलेटन है वो कार्टिलेज का बना हुआ होता है। ठीक है, तो मैडम कार्टिलेज इतना कमजोर स्केलेटन, तो तुम्हें क्या लग रहा है कि कार्टिलेज एक कमजोर स्केलेटन है? तो मैं बता दूं नहीं मेरे मुन्ना, बिल्कुल भी नहीं। कनेक्टिव टिश्यू अलग है, पर ऐसा मत समझो कि इसकी स्ट्रेंथ नहीं है भैया, किसी भी चीज को आसानी से ग्रास्प कर सकते हैं ये, तो बिल्कुल भी ऐसा ना समझेंगे आप। तो इनका जो एंडोस्केलेटन होता है ये बना हुआ होता है किसका? ये बना हुआ होता है कार्टिलेज का, जो कि एक कनेक्टिव टिश्यू है। ठीक है, नाउ अगर आप ये देखें, ठीक है, इनका माउथ देखो, क्यूट है, शार्क है ये। ठीक है, तो शार्क में कोई हड्डी आपको दिखाई नहीं देगी। इनका माउथ देखिए, इनका माउथ एक बहुत ही बड़ा कैरेक्टरिस्टिक्स है। ठीक है, कैरेक्टर शुरू करते हैं कॉन्ड्रिक्थाइस। अच्छा, आपको पता है कॉन्ड्रिक्थाइस जो फिशेस होती है ना, ज्यादातर बच्चों ये मेराइन होती है। कॉन्ड्रिक्थाइस ज्यादातर फिशेस जो होती हैं वो होती हैं मेराइन। ये चीज अपने दिमाग में रखना, भूल नहीं जाना बिल्कुल। ठीक है, ओके। सबसे पहले एक एक करके शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले Chondrichthyes जो होती हैं ये कार्टिलेजिनस फिशेस होती हैं। इनका जो एंडोस्केलेटन होता है वो कार्टिलेज का बना हुआ होता है, जो कि एक सॉफ्ट कनेक्टिव टिश्यू है। नॉर्मली इस क्लास के जो मेंबर हैं, हालांकि फ्रेश वाटर नहीं, ये मैराइन वाटर ही होते हैं। नॉर्मली इस क्लास के जितने भी मेंबर हैं वो मराइन वाटर होते हैं, ठीक है। अच्छा, अगला पढ़ें, स्किन देखें, ठीक है। स्किन जो है इनके पास होते हैं स्किन में स्केल्स, जिन्हें आप कहते हैं प्लेकॉइड स्केल्स, ठीक है। इनके पास होते हैं प्लेकॉइड स्केल। प्लेकॉइड स्केल का अगर आप डायग्राम देखें तो इट इज लाइक त्रिशूल लाइक, ठीक है। तो इनके में ऐसा लग रहा है कि हार्ट बीट बना दिया मैंने, चलो ठीक है इसको मैं मिटा देती हूँ। तो इनका जो ऐसा इट इज लाइक दैट, ठीक है। तो त्रिशूल जैसा प्लेकॉइड स्केल्स इनकी बॉडी में आपको दिखाई देंगे, जो कि इनकी स्किन बनाते हैं, ठीक है। So there are so many types of scales, but इनके पास प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं, ठीक। अच्छा, आगे हम बात करते हैं इनके रेस्पिरेशन की, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे रेस्पिरेशन। अच्छा, जो फिशेस होती है ना बच्चों, हमेशा याद रखो फिशेस का जो क्लासिफिकेशन है वो किसके आधार पर है। भाई इंसानों का क्लासिफिकेशन आपने किसी के आधार पे किया होगा ना, इसके बाल, इसकी नाक, इसका कान, इसका मुंह, ठीक। इनका क्लासिफिकेशन किसके आधार पे किया? इनका क्लासिफिकेशन सर्कुलेशन के आधार पे, स्किन के आधार पे, रेस्पिरेशन के आधार पर और हैबिटेट के आधार पे कि वो रहते कहाँ, इन सब आधारों पे किया गया। उसमें से एक आधार इनका रेस्पिरेशन भी तो है, ठीक है। तो इनके पास गिल्स होते हैं, दे हैव गिल्स, कोई टेंशन नहीं है। They have 4 to 7 pairs of gills. Okay, how many pairs of gills they have? They have 4 to 7 pairs of gills, ठीक है। तो इनके पास 4 to 7 pairs of gills है। पर प्रॉब्लम ये है कि इनके पास गिल के पास कोई ढक्कन वक्कन नहीं है। अच्छा, गिल्स के पास जो नॉर्मल आप घर पे मछली खाने के लिए लाते हैं, अगर लाते हैं, अगर आप खाते हैं तो, तो हो सकता है कि गिल्स के ऊपर आपको कोई ढक्कन दिखे, पर इनके ऊपर, गिल्स के ऊपर कोई ढक्कन नहीं होता। आई बस समझ में? They don't have any type of ढक्कन over the gills, and the ढक्कन is known as operculum. The ढक्कन इज नोन एज ओपरकुलम। तो इनके पास किसी भी प्रकार का कोई जो है तो भैया ढक्कन वक्कन नहीं है, सीधा पानी के माध्यम से काम होता है, ठीक है ना। तो ये ओपरकुलम लिखा भी हुआ है कि इनके पास ओपरकुलम नहीं होता, ठीक है। अच्छा, इनका जो माउथ है, ये नीट का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि इनका जो माउथ होता है वो इनका वेंट्रल है, ठीक है। अगर ऐसा पीछे होता है it is called as terminal. Normally जो फ्रेश वाटर फिशेस होती है ना बच्चों, उनका जो माउथ होता है वो टर्मिनल होता है, पर इनका देखो it is like this. Don't you think so the shark is smiling, ही ही, आ मैं तुझे खा जाऊं, ठीक है। तो इनका जो माउथ होता है it is like ventral mouth, ऐसा थोड़ा सा स्नूटी टाइप का और यहाँ पे ऐसा खुला हुआ, ठीक है। तो it is like ventral mouth, सामने की ओर माउथ होता है, यहाँ पर होता है टर्मिनल माउथ, ठीक है। बोनी फिशेस फ्रेश वाटर का ऐसा ही होता है, ओके। तो इनका जो माउथ होता है वो वेंट्रल सरफेस पे होता है of the head. And fishes के भय, भयंकर बिल्लू भयंकर कैरेक्टरिस्टिक्स हमने अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़े, ठीक है। तो इनके पास हेड होता है, जॉज होते हैं, टीथ्स होते हैं। अच्छा, इनके पास दोनों जॉज है, अपर जॉ भी है, लोअर जॉ भी है, पर इनके दांत जो हैं, हाँ दांत भी प्रेजेंट होते हैं। तो पकड़ लेती है ना शार्क बेटा, तो छोड़ती नहीं है। अच्छा, ये जो ग्रुप ऑफ एनिमल्स होते हैं दे आर प्रिडेशियस, ठीक है, ये होते हैं प्रिडेशियस। प्रिडेशियस का मतलब ये है आ तुझे खा के मैं अपनी प्यास बुझा लूं, ठीक है। So they are very predaceous. तो अगर शार्क के मुंह में हाथ डालने जा रहे हो ना बेटा, तो जाना मत, क्योंकि गपक लेगी तुम्हें। इन्हें आप लेस्मोब्रैंक्स भी कहते हैं, ठीक है, ओके डन, ठीक है। नाउ अच्छा, मेराइन फिशेस में काइमेरा एक ऐसी फिश होती है बच्चों जिनमें ओपरकुलम प्रेजेंट होता है, जबकि ये कार्टिलेजिनस फिश होती है, ये चीज याद रखना, ठीक है। तो इतनी बात आपको समझ में आई ये कार्टिलेजिनस फिशेस की। देखो शार्क घूम रही है और इनके बाजू में कितनी अच्छी अच्छी मछलियां घूम रही है। सो कार्टिलेजिनस फिशेस होती हैं। अच्छा नाउ <clears throat> कभी भी आपको कोई भी शार्क, समझो मेरी बात को, कभी भी अगर आपने कभी समंदर, if you love water diving, under water diving, तो कभी भी अगर आपने शार्क देखी होगी, भगवान करे आप ना देखें, आप डिस्कवरी में ही देखें, तो अगर आपने देखी है, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप डिस्कवरी में देख लो। कभी भी शार्क आपको उथले शैलो वाटर में नहीं दिखाई देती, ठीक है। शार्क हमेशा डीप वाटर में दिखाई देती है। एक तो शरीर बहुत भारी है, और बेटा शरीर जब भारी हो जाता है तो उसको उठा पाना इज वेरी डिफिकल्ट, ठीक है, मुझसे पूछो ना। तो एक तो शरीर भारी है, दूसरी बात ये है बच्चों कि इनके पास, अच्छा थोड़ी देर पहले मैंने ये सिखाया भी था कि इनके पास एयर ब्लैडर नहीं होता, तो ये उचक उचक नहीं सकती, ठीक है, कूद कूद नहीं सकती, तो इन्हें हमेशा वाटर बेड पे तैरना पड़ता है और ये हमेशा चलती रहती हैं, क्योंकि सेडेंट्री हो जाएंगी तो जमीन जो है सी बेड है वहां पर चली जाएंगी, और फिर वहां से उठकर वापस वाटर रेजिस्टेंस से चीरते हुए बीच पे आ पाना इज लिटिल डिफरेंट, डिफिकल्ट, ठीक है, ये समझे आप। नाउ डाइजेस्टिव सिस्टम की हम लोग बात करें तो they have complete digestive system, they have mouth, ठीक, they have mouth, they have intestine, but they have scroll valve, ठीक है। स्क्रॉल करो, आगे बढ़ाओ इसको, ठीक है, स्क्रॉल करना जरा, इसको आगे बढ़ाना जरा, ठीक है, स्क्रॉल करो, स्क्रॉल करो, माउस को स्क्रॉल करते हो ना, तो इसी तरीके से इनके इंटेस्टाइन के पास भैया साहब होता है स्क्रॉल वॉल्व।
क्या होता है मेरे राजा बेटा? स्क्रॉल वॉल्व, ठीक है बच्चा। अब स्क्रॉल वॉल्व जो होता है ये सरफेस एरिया को बढ़ा देता है, तो जिसकी वजह से इनका पेट ना बहुत बड़ा हो जाता है। कभी-कभी मैंने सुना टीवी पर ऐसा, हालाँकि ऐसा होगा, ऐसा लाइव मैंने कभी देखा नहीं, पर लोगों को मैंने सुना कि शार्क भैंस निगल गई। तो भैया ऐसा है कि वो पचा सकती है, क्योंकि इनका इंटेस्टाइन जो है उनके पास स्क्रॉल वॉल्व होता है जो धक्का मार मार के आगे बढ़ाता है और सरफेस एरिया को बढ़ा देता है, जिससे वो ज्यादा से ज्यादा खाना खा के एब्जॉर्ब कर सकते हैं, ठीक है ना। इनके पास जो है ना क्लोएका होता है, इनका जो एनस वाला साइड है ना भैया बच्चों, उनके पास क्लोएका प्रेजेंट होता है। अच्छा, क्या है क्लोएका? क्लोएका तीन चीजों के लिए बनाया गया, ठीक, रिप्रोडक्शन, एक्सक्रीशन, डाइजेशन, ठीक है, डाइजेशन एक्सक्रीशन, ठीक है, या दो चीज बोल रहे एक्सक्रीशन और रिप्रोडक्शन। मतलब ये इनके पास एक ऐसा एपर्चर है, एपर्चर का मतलब होता है ओपनिंग, तो इनके पास एक ऐसा अपर्चर होता है जिसे हम कहते हैं क्लोएका। अच्छा, इनका जो पेल्विक फिन होता है, पेल्विक फिन जो यहाँ कमर के पास होता है, अभी मैं आपको दिखाऊँगी इमेज, उनका जो पेल्विक फिन होता है बच्चों वो मॉडिफाई हो जाता है, ठीक है। सो इनका जो पेल्विक फिन होता है, ठीक है, I am not so good in making this shark, ठीक है, but let it be, I am trying, ठीक। तो इनका जो पेल्विक फिन होता है, ठीक, okay, suppose that this is the pelvic fin, it is modified, ठीक है, इट इज मॉडिफाइड, ओके। इनका जो पेल्विक फिन होता है वो मॉडिफाई हो जाता है, ठीक है, ऐसा लग रहा है कि कोई रेप्टाइल बना दिया मैंने, ठीक। तो इनका जो पेल्विक फिन है, ओके, पेल्विक फिन वो मॉडिफाई हो जाता है एक स्ट्रक्चर में जिसे आप कहते हैं क्लास्पर। क्या कहते हैं? क्लास्पर, ये याद रखना सब लोग, ठीक। अब इनके पास कोई कॉपुलेटरी ऑर्गन तो है नहीं। What is the copulatory organ? Male penis नहीं है इनके पास, जैसे ह्यूमन बींग्स में होता है। They will release their sperm into the female body by the process of copulation. They don't. If you are telling that कि इनके पास इंटरनल फर्टिलाइजेशन भी हो सकता है, मतलब कि इनका मेल जो है उसे फीमेल को स्पर्म तो देना ही पड़ेगा ना। अब है ही नहीं इनके पास कुछ कॉपुलेटरी ऑर्गन, पेनिस वेनिस है ही नहीं, क्या करेंगे? तो इनका जो पेल्विक फिन होता है वो मॉडिफाई हो जाता है। पेल्विक फिन इस जगह पर होगा, अभी आपको दिखा रहे हैं हम। तो इनका जो पेल्विक फिन होता है वो मॉडिफाई हो जाता है क्लास्पर में, ठीक है। It is a penis like homologous, analogous कहते हो, not homologous, modified into the clasper. What the clasper will do, क्या करेगा वो? क्या करेगा कि वो फीमेल क्लोएका को ऐसा जाकर इंसर्ट होकर उसे खोल देगा, ठीक है। तो जितना भी स्पर्म है वो क्लोएका के थ्रू एंट्री ले लेगा। मेरी बात समझ में आई आपको कि what is the role of clasper into the male shark?
It will open the female cloaca. What he will do? He will open the cloaca of the female, then all the sperm which is present into the male body will enter into the female body, then the cloaca will close and the internal fertilization will go so on. ठीक है, ठीक है, तो ये आपको समझ में आया। क्लैस्पर इनका कॉपुलेटरी ऑर्गन है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्लीज आपने इसे याद रखना है, ठीक है, कटा हुआ नहीं है ये, ठीक है, तो इसे आपने याद रखना है बच्चों, ठीक है। तो इनका कॉपुलेटरी ऑर्गन है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, ठीक, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है। अच्छा, मुझे फर्टिलाइजेशन से एक और बात याद आई जो मैं यहाँ पे डिस्कस करना चाहती हूँ। क्या डिस्कस करना चाहती हूँ? मैं ये डिस्कस करना चाहती हूँ कि शार्क को लोग विविपेरस मानते हैं, आपको पता है नॉर्मली शार्क को लोग विविपेरस मानते हैं कि शार्क बच्चों को जन्म देती है। NCERT में भी हम लोग देख लेंगे कि एग्जैक्टली ये क्या है, पर इसकी कहानी सुन लीजिए। ओविपेरस और viviparous, it is not exactly viviparous, ठीक है। अगर आप ये सोचते हैं कि शार्क बच्चों को जन्म देती है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, it is not true viviparous, no no no. Shark भी एक ओविपेरस हो सकती, पर आपको पता है इनके पास ना दिमाग होता है, अगर ये अपने अंडे बाहर दे देंगे ना तो बाकी प्रेडेटर्स इनके अंडों को खा जाएंगे और बाकी मछलियां इन, इससे डरती हैं, ठीक, बड़ी है ना, खा जाएगी। तो ये हमेशा क्या करती, फर्टिलाइज करने के बाद अपने पेट के अंदर ही बच्चों को छुपा के रखती, बच्चे मतलब अंडों को छुपा के रखती है। जैसे ही अंडे डेवलपमेंट इनका पेट के अंदर होता है, उसके बाद अंडे फट जाते हैं and it will convert the fries, छोटी छोटी मछलियां is called as fries. उसके बाद जो है क्लोएका ओपन होता है और सारे फ्राइज बाहर आते हैं। कायदे से ये क्या है, कायदे से हमें देखने में तो ऐसा लगा शार्क ने बच्चे को जन्म दिया, पर शार्क बच्चे को जन्म नहीं देती बेटा, शार्क एक अंडे को ही जन्म देगी, पर क्योंकि अंडा कोई और मछली ना खा ले इसलिए वो अंडे का डेवलपमेंट अपने पेट के अंदर करती है और फिर फ्राइज बनते हैं, फ्रेंच फ्राइज नहीं, फ्राइज, छोटा बच्चा ऑफ the मछली is called as fry. उसके बाद क्लोएका से फ्राइज को बाहर करती है। तो actually it is a kind of ovoviviparous, we called as ovoviviparous, ठीक है। तो बहुत जगह इसको विविपेरस भी कह देते हैं। तो ये कंसेप्ट याद रखना, ठीक है, भूल नहीं जाना, साथ निभाना साथिया। हा हा हा। तो ये ओविपेरस भी हो सकते हैं, अंडे भी दे सकते हैं, और बच्चे किस तरीके से देंगे ये आपने समझा भी, ठीक है। आगे चलें, इसमें कोई डेवलप, इसमें कोई अच्छा developed by the inner edges of pelvic fins what clasper, ये मैंने आपको पहले ही बताया। Now structure देख लीजिए, मैं आपको हाईलाइट करके कौन से कलर से हाईलाइट करूं, let me select red colour, red colour से दिखेगा क्या? चलिए देखिए क्लैस्पर देखिए, हम्म, येलो ही ले लेते हैं, येलो ही सबसे सही कलर है हाईलाइटर में, ठीक है। ये क्लैस्पर है, look at this area, this area देखो इधर। तो पेल्विक फिन जो है यहाँ पर एक छोटा सा एक ऐसा पॉइंटेड स्ट्रक्चर निकला हुआ है जिसे आप कहते हैं clasper. It will insert into the cloaca of the female, then it will open, ठीक है। आ जाओ फिन्स देख लें। इनके पास नॉस्ट्रिल है। अच्छा कैरेक्टर जो मैंने पहले मछली के बता दिए थे वही चलेंगे, ठीक है। ओहो, सो दे हैव नॉस्ट्रिल। शार्क देखिए क्या कभी, देखना, ठीक। स्नाउट ऐसा चोंच जैसा इसका भाग निकला हुआ होता है। They have mouth, they have teeths, they have gills but they don't have gill cover. They have first dorsal fin, okay, second dorsal fin. पर डोर्सल फिन और कॉडल फिन ये दोनों पेयर्ड नहीं होते, it is a caudal fin, ठीक है। तो ये पेयर्ड नहीं होते, ऊपर ऊपर ही देख रहे हैं आप। बाकी पेल्विक फिन्स जो होते हैं पेयर्ड होते हैं, ओके। दिस इज दिस इज, ठीक है। नाउ अब अच्छा, अब अपन लोग बात करते हैं किसकी, एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं कॉन्ड्रिक्थाइज की। आ जाइए। तो इतनी बात आपको क्लियर हो गई, इसमें कोई दिक्कत परेशानी की बात नहीं है। दे आर प्रिडेशियस फिशेस। कैसी होती हैं ये? प्रिडेशियस होती हैं, किसी को भी खाने में इनको बहुत मजा आता है, ठीक है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं इसके एग्जाम्पल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इनको आप कहते हैं स्कॉलियोडॉन, इसे आप डॉग फिश कहते हैं। क्या कहते हैं? डॉग फिश, क्योंकि डॉग में सेंस ऑफ स्मेल बहुत तेज रहता है, इन फिशेस में भी सेंस ऑफ स्मेल बहुत तेज रहता है, ठीक है, ओके। अच्छा, बाकी सारे जो जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने आपको बताया ना कि लेटरल लाइन सिस्टम होता है और टू चैम्बर्ड हार्ट होता है, और बाकी कहानी मैंने आपको इसके थोड़ी देर पहले बता दी थी, वो इनमें भी पाया जाएगा। ये कोई महान नहीं आत्मा नहीं है कि इनके पास थ्री चैम्बर्ड हार्ट पाया जाएगा, इनके पास पाया जाएगा, ठीक है। देखिए next is Carcharodon, it is the great white shark. Pristis बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये, लुक एट दिस। अच्छा, आपको पता है कि इसको आप सॉ फिश, सॉ का मतलब होता है चाकू, ठीक है, तो इसको आप प्रिस्टिस कहते हैं, ये चाकू जैसा इसका अरेंजमेंट रहता है, ठीक है, मतलब दिखती है। ट्राइगन, ट्राइगन जो होती है इसको आप स्टिंगरे कहते हैं। क्या कहते हैं इसको अपन लोग? स्टिंगरे कहते हैं। आ, ये इनके पास पॉइजनस स्पाइन्स होते हैं, इसलिए समंदर में जाके किसी भी मछली को छेड़खानी मत करना, ठीक है। तो ये poisonous, they have poisonous gland on to the skin which will modified into the spine, and if you will touch the spine they will produce the poison and it will enter to your body. Neurotoxins हो सकते हैं, पैरालाइज हो सकते हैं, समंदर के अंदर मर जाओगे, ठीक है। नेक्स्ट इज टॉर्पीडो। टॉर्पीडो करीब 100 वोल्ट का झटका देती है, इनके पास मॉडिफाइड मसल्स होती हैं इसकी स्किन में, ठीक है, ऐसे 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 चलती है। नेक्स्ट क्लास में आपको इसके इमेजेस दिखा दूंगी मैं, ठीक है। तो इनके पास ना स्किन में बच्चों मॉडिफाइड मसल्स होती हैं, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रिकल करंट प्रोड्यूस करती है। क्या प्रोड्यूस करती है? इलेक्ट्रिकल करंट प्रोड्यूस करती है। और जैसे ही आप इनको टच करोगे यू विल लगेगा 440 वोल्ट का झटका, नॉट एग्जैक्टली 440 वोल्ट का, 100 टू 120 और 150 मैक्सिमम, ठीक है।
Rhineodon, it is the white shark, it is the largest मछली, ठीक है, it is the largest मछली ऑन टू द सी और द अर्थ, ठीक है। नाउ ऐसी बहुत सारी फिशेस होती हैं, ठीक है, आ, आ, जो कि हम लोग अभी पढ़ेंगे, ठीक। तो ये हुई कॉन्ड्रिक्थाइस जो कार्टिलेजिनस फिशेस होती हैं। क्या क्या देखा तुमने इसमें? अभी हमने देखा बाकी सब जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स बच्चों, सारे स्कल इनका वैसी है, किडनी मीजोनेफ्रिक होगी, सब सबकी जितनी भी फिशेस तुम आगे पढ़ोगे मैं हर एक बार रिवाइज करवाऊंगी। मैं जब ऑस्टिक्थाइस पढ़ाऊंगी तो भी एक बार रिवाइज कर दूंगी। कोल्ड ब्लडेड होंगे, ठीक है। अच्छा, कोल्ड ब्लडेड से मैं आपको एक चीज याद दिला दूं कि जब हम कोल्ड ब्लडेड से होम्योथर्मिक बनते हैं, ठीक है, जब हम कन्वर्ट होते हैं कोल्ड ब्लडेड से वार्म ब्लडेड, तो आपको क्या लगता है कि ये बहुत आसान प्रोसेस है? नो, ये बिल्कुल भी आसान प्रोसेस नहीं है, ये एक बहुत ही टफ प्रोसेस है। जब हम अपने आप को डेवलप करते हैं तो हमें बहुत सारी एनर्जी देनी पड़ती है, अपने आप को बहुत मेहनत करवानी पड़ती है, तब हम जाके होम्योथर्मिक बने हैं। होम्योथर्मिक का मतलब बाहर कुछ भी होता रहे मेरी बॉडी मेंटेन है और वो मेंटेन ही रहेगी। भाई ऐसा है, ठंडी है तो स्वेटर पहन लो, गर्मी है तो पंखा चला लो, और बरसात है तो छाता ओढ़ लो, बात अलग है। पर अगर आप अपने बॉडी के टेम्परेचर को बार बार बदल रहे हैं, ठीक है, बॉडी के टेम्परेचर को बार बार बदल रहे हो तो ये अच्छी बात नहीं है। It means तुम भले ही वर्टिब्रेट हो, तुम तो क्या हुआ, पर तुम कोल्ड ब्लडेड हो, बाहर के वातावरण के अकॉर्डिंग अपने आप को बदल लेते हो, ठीक है। नोटोकॉर्ड की बात करूं तो इनकी जो है नोटोकॉर्ड होती है, इनके में परसिस्टेंट होती है, पर बहुत पतली और रिड्यूस हो जाती है, मे बी आपको ना दिखाई दे, ठीक है। So what we have learned in this class, we have learned the general characteristics of the Pisces and the chondrichthyes fishes, ठीक है। In the next class I will tell you something not new, exactly the part of this lecture. Next class में मिलते हैं एक नई चीज के साथ। मेरे को मेरे को ये लग रहा है कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। लेक्चर मैंने बहुत ही धीरे डिलीवर किया है ताकि वो दिल तक तुम्हें छुए और दिल से जो आवाज निकले वो मेरे कानों तक आए, ठीक है। So see you in the next class. Next class में आगे कुछ पढ़ेंगे, तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए और अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.